हेलो नमस्ते, आप सबका स्वागत है फिर से Bhoomi's life journey में। आज का नया व्लॉग में ना हम ऐसे दिखाने वाले हूँ जो बचपन से मेरा favourite है वो वाला रेसिपी वो वाला रेसिपी आज आपसे आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। इससे पहले ना हम कुछ बोलना चाहते हैं आपसे। हमारे में हमारा वीडियोस जो भी देख रहे हैं ना वो बिना सब्सक्राइब करके देख रही है, इस बात के लिए तो हमको खुश भी है। मतलब इतना इंटरेस्टिंग से हमारे vlogs देख रही है, really I am really really very happy for that. लेकिन ये है ना बात, आप सब्सक्राइब करके देखेगा तो हमको भी कुछ मोटिवेशन हो जाएगा, हम भी कुछ वीडियोस नया नया बना सकते हैं आपके लिए। मेरे लिए भी एक मोटिवेशन हो जाएगी, कॉन्फिडेंस मिल जाएगा हम लोगों को vlogs बनाने में। तो आशा करती हूँ आप सब्सक्राइब जरूर करेगा। आप चैनल का नया होते तो पहला हमारा प्रीवियस वीडियोस देख लीजिए, उसके बाद आप डिसीजन ले लीजिए सब्सक्राइब करना है और नहीं करना है। अब चलिए रेसिपी देख लेंगे हम। से hello Bhoomi, Bhoomi hello. Bhoomi घुस गई राइम्स देखने में। Papa is going, Bhoomi. Say bye to Papa.
Let him go.
His work to go.
Open the door.
<laughs>
Bhoomi, open the door.
How to open door? Open the door. Ah, open, open, open.
Open the door.
ऐसे खोलना है। <laughs> पापा ऊपर भी है, वो भी खोला। <laughs>
Side, side, side.
Side, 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 side. I will go first. I will go. I will go. कहाँ जा रही हो? मैं बनाने वाला हूँ मेरा सबसे favourite है पप्पू चारू। एक्चुअली ये मूंग दाल से बनते हैं, हमारे पास अब मूंग दाल नहीं है इसलिए मैं तूर दाल से बना रही हूँ। आपके पास मूंग दाल होती तो मूंग दाल डाल दीजिए। इसमें जाएगा तीन प्याज, ऐसा ही डाल दीजिए। तड़का के टाइम पे ना और प्याज लगेगा। अब इसी में डाल देंगे टमाटर। हम ना एक टमाटर डाल रही हूँ, दो मिर्ची। अब इसी में हल्दी और नमक डाल देंगे। इसी में मैं डाल दिया हूँ स्वाद अनुसार नमक और हल्दी और थोड़ा सा जीरा। अब रख लिया पाँच पाँच से छः सीटी आना चाहिए। पहला सीटी हाई फ्लेम में रख लीजिए, उसके बाद मीडियम फ्लेम में रख के छः सीटी आने दीजिए। डिश के लिए ना मसाला का तैयारी कर रही है। कौन सा साइड डिश बनाने वाले हैं आपको पता चलेगा, व्लॉग में बने रहिए। अब तेल गरम हो गया है, अब उसी में डाल देंगे एक चम्मच उड़द दाल और आधा चम्मच तूर दाल और थोड़ा सा ग्राउंड नट्स। इसको डाल के अच्छे से फ्राई कर लीजिए। इसको अच्छे से फ्राई कर लीजिए।
दाल रखी है ना पप्पू चारू के लिए, वो अब बन गया है, फ्लेम बंद कर दिया। उधर भूमि भाई खेल रही है, मतलब राइम्स देख रही है। Drink, if you want to drink drink बाबू। ले देना है तो अच्छे से देना है ना, पागल लड़की।
अब इसमें डाल दीजिए सूखा नारियल, इसको हल्का सा फ्राई कर लीजिए। उसके बाद जीरा और सौंफ डाल के थोड़ा सा और फ्राई कर लीजिए। अब फ्लेम बंद करके इसी में डाल दीजिए चार से पाँच सूखा लाल मिर्च। इसमें हम डाल दिया है चार पाँच लहसुन। भूमि सो गई है, अब इस रूम में हम मिक्सी लगाएंगे।
देख लीजिए ये ऐसा बनना पड़ता है, मतलब पाउडर, पानी नहीं पानी नहीं डालना है, सिर्फ पाउडर बना लीजिए ऐसा।
आज साइड डिश में बनाने वाला है ब्रिंजल का सब्जी। पहले ही काट के नमक वाला पानी में लगा दिया तो कड़वा नहीं होगा। अब इसमें पानी निकाल के अच्छे से साइड में रख लेती हूँ। अब इसको अच्छा से टिश्यू से साफ कर लेती हूँ।
तेल गरम हो रहा है ना, देख लीजिए तेल गरम हो रही है। उसके बाद हम ना बैगन को फ्राई करेंगे। बैगन कैसे फ्राई करना है सबको पता है, इसको दिखाने का ज़रूरत नहीं है। देख लीजिए तेल में रख लिया, अब इसको फ्राई करेंगे। हमको ना पप्पू चारू और बैगन का फिलर, ब्रिंजल फिलर बहुत ही अच्छा लगता है। बचपन से भी मैं मेरा favourite फूड है ये। जब भी ये बनाते हैं ना मेरा मम्मा थोड़ा ज़्यादा ही चावल रखती है, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छा से खाती हूँ जब ये होते तो। अब इसको ढक के थोड़ा समय तक कुक कर लेंगे। आप भी एक बार ये रेसिपी ट्राई करके देख लीजिए और कमेंट कर लीजिए आपको कैसा लगा। चार के लिए ना इमली सोक करके रखी हूँ, इतना सा इमली ठीक है। आज हैदराबाद में ना बहुत ज़्यादा रश होने वाला है। आपको ना इस फ्लावर में इस फ्लावर का सीड दिखा दूँगी, देख लीजिए कैसा होता है। आज सुबह ही तो देखा हूँ इधर, तो देख आज हैदराबाद में तो बहुत ज़्यादा भीड़ होगा क्योंकि नाइन्थ डे है ना आज, तो निमज्जन होगा गणेश का। इसका सीड ये ड्राई होने के बाद कैसा दिखता है दिखा दूंगी, आ जाइए। ऐसा दिखता है ड्राई होने के बाद, इसमें काला काला बीज होता है।
अब ब्रिंजल फ्राई हो गए है, सॉफ्ट हो गया है।
थोड़ा सा तेल बचा है ना, इसी में हम पापड़ लगाएंगे। अब पापड़ बना लेंगे। आज का प्लेटिंग बहुत ही मज़ा आने वाला है सच में।
ऐसा खाने में ना मज़ा आता है, संदीप जी को भी मज़ा आता है ऐसा खाने में। भूमि के लिए बनाया है, भूमि favourite पापड़ है ये। ये राइस फ्लोर से बनता है। ये हमारे लिए है मसाला पापड़ है। ये पंकज जी का favourite है, ये भूमि का favourite है। वो वाला पापड़ को ना बहुत ही पसंद करती है, बहुत अच्छा से खाती है, इसलिए उसके लिए अलग से थोड़ा सा बना लिया। ये वाला पापड़ पंकज जी नहीं खाता है, उनको इतना पसंद नहीं करते हैं, मतलब खाता है लेकिन जैसा मसाला पापड़ खाता है ना उतना अच्छा से नहीं खाता है वो। तेल में हम पप्पूचार बनाएंगे, तड़का लगाएंगे। देख लीजिए दाल अच्छा से मेल्ट हो गया है, प्याज भी अच्छा से सेपरेट हो गया है। अब तड़का के लिए हमको चाहिए दो प्याज, इसको रख लीजिए। इसको भी अच्छा से फ्राई करना है। फ्राई हो गया ना, इसी में डाल दीजिए कड़ी पत्ता। अब इसी में दाल डाल देंगे। कड़ी पत्ता हल्का सा फ्राई होने के बाद दाल डाल देंगे इसी में। प्याज से ही बनता है ना, हल्का सा मीठापन होता है इसीलिए दाल में, इसलिए बिल्कुल प्याज से ही बनाना पड़ता है इसको। अब तड़का में दाल डाल देंगे। अब इमली अच्छे से सोख हो गया है, अब इसको अच्छे से निकालेंगे पानी इसी से। यही वाला पानी हम दाल में यूज़ कर लेंगे। फ्लेम है ना बिल्कुल लो में रख लीजिए, तब तक रस भी निकालेंगे हम, उसको डाल देंगे। ये इमली का पानी डाल दिया। अब इसको अच्छे से मिला के इसी में थोड़ा सा और पानी मिलाएंगे। सांबार में इसमें अंतर ये है, सांबार में मसाला लगाता है, इसमें मसाला नहीं होता है, सिर्फ इमली का पानी और नॉर्मल पानी, प्याज, ये तीनों इम्पोर्टेंट होता है इसमें। अब इसी में डाल देंगे थोड़ा सा पानी। इसको जब तक उबाल नहीं आएगा ना तब तक इसको पकाएंगे। अब हाई फ्लेम में रख के पकाएंगे। उठ गई से हेलो हेलो। भूमि उठ गई। हमारा दाल भी बन गया है, पप्पूचारू बन गया है। आ जाइए दिखाऊंगी। ये पप्पूचारू बन गया है, नमक भी ठीक है। आपको चाहिए तो चीनी डाल दीजिए ना, वो प्याज से मीठापन आता है, चीनी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। लेकिन कभी कभी क्या होता है ना, वो मीठापन रिलीज़ नहीं करते हैं, उस समय आपको हल्का सा और पिंच ऑफ शुगर डालना पड़ता है। आप सबको पता है पिलर कैसा रखना है, तो दिखाने का ज़रूरत नहीं है।
फिलर में सॉल्ट डालना भूल गया है, अब हम सॉल्ट डाल दिया, साइड पे रखी हूँ क्योंकि भूमि रो रही है, उसको खाना खिलाना है। हाँ, थोड़ा सा नाश्ता है इसके लिए, सुबह नाश्ता खाई है डोसा, अब फिर से एक और डोसा खिला दूंगी, उसके बाद मैं फिलर बना दूंगी। पूरा भर दिया है, फिलिंग कर दिया और पाउडर इतना बचा है। अब आ जाइए, रिमेनिंग प्रोसेस दिखा दूंगी।
अब इसमें हींग डाल दीजिए, उसके बाद फिलर्स को प्लेस कर दीजिए इसी में और मसाला का पाउडर डाल दीजिए।
फ्राई बन के तैयार हो गया है। हम फ्लेम बंद कर लिया। अब इसके ऊपर हल्का सा गार्निश कर लेंगे धनिया पत्ता से, बस इतना ही है, हो गया। इसको तेलुगु में बोलते हैं गुत्ती वंकाया फ्राई। हो गया, बॉक्स में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हमारा पप्पू रेडी, गुत्ती वंकाया रेडी, पापड़ भी रेडी हो गया है। देख लीजिए क्या कर रही है इधर बैठ के, कोको कोला बॉटल में सीताफल का बीज रख रही है। हाँ, तेरे बारे में ही बोल रही हूँ। <laughs> हमारा खाना बनाना सब कुछ हो गया है। अब बर्तन धो लेंगे। पूरा बर्तन धो लिया है, सिर्फ ब्रिंजल का फ्राई बनाया है ना, उसका ही धोना है। पूरा बर्तन तो उसी समय फटाफट धो लिया था, तो काम कम हो जाएगा। देख लीजिए, ये पूरा धो लिया मैंने। ये दाल है, ये सब्जी है, अभी ये वाला बर्तन बस। फिर से पूरा किचन साफ हो गया है। अब भूमि देख लीजिए, इधर ही खेल रही है। भूमि उधर जाएंगे, आजा, we go, कम। बिठा दिया। भूमि पापड़ खाएगी? रुको लेके आती हूँ। वडियाल वडियाल तिंटाव कदा। भूमि के लिए ये दे देंगे, खाएगी बेचारी, बाद में खाएगी खाने का time. Bhoomi your favourite नहीं खाएगी, भूख नहीं है। Eat, is it yummy? इसको भूख नहीं है फिर भी खा रही है। अभी अभी नाश्ता खाई है ना दूसरा बार। मैं ऑफिस का काम कर रहे तो भूमि देख लीजिए क्या कर रहे हैं उधर बैठ के, क्लिप्स को जेक्स में डाल रही है। I hope so आपको कुछ नया मिला होगा, कुछ सीखने के लिए यूज़फुल भी हुआ होगा हमारा व्लॉग आज। आशा करती हूँ आप ऐसा ही हमारे साथ बने रहिए, हमको सब्सक्राइब करके मोटिवेट कर लीजिए, हम और ज़्यादा वीडियोस आपके लिए बना सकते हैं। सो, हमको ये चाहिए, अंदर से कॉन्फिडेंस चाहिए, मोटिवेशन चाहिए। हाँ, हमारा वीडियोस भी देख सकते हैं, ऐसा नहीं है नहीं देख रहे, बहुत ज़्यादा लोग देख रहे हैं। अस्सी परसेंट लोग बिना सब्सक्राइब करके देख रहे हैं। I am really very happy about the मेरा vlogs इतना रीच हो रही है, मैं सच में बहुत ज़्यादा खुश हूँ। लेकिन थोड़ा सा मोटिवेशन के लिए आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए। आपको कुछ नया चाहिए तो कमेंट भी कर लीजिए, वो हमारे लिए ना बहुत ही ज़्यादा बिग थिंग है। Actually what we can say that it's really very good motivation for me to make a different different of vlogs for you all people. So please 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 हमको encourage कर लीजिए। और आज का vlogging इधर ही बंद करेंगे, कल मिलेंगे फिर से एक नया व्लॉग के साथ, नया व्लॉग में भूमि के साथ। तब तक नमस्ते, बाय बाय।